Dear Students, Welcome in the next lecture of the series of Atomic Structure. अब हम इस Atomic Structure series lectures का Part 7 इसमें पढ़ेंगे और यहां पर हम डिसकस करने वाले हैं Shapes of SPD Orbitals. यहां पर हम different orbitals के shape डिसकस करेंगे, जो की हमें पता चलते हैं, आपने देखा था Schrödinger Wave Equation का जो Polar Coordinate का जो वहां से हमें Wave Function पता चला था, जो की Angular Wave Function था और उस Angular Wave Function की help से shape of the orbital पता चलता है, और यहां पर हम डिसकस करेंगे की what are the shapes of S, P and D orbitals. अगर हम देखें, हमने पहले भी देखा था आपने, कि किस तरीके से हमें सब शेल के अंदर orbitals का बता सकते हैं, कितने नंबर उसमें होंगे और कितने इलेक्ट्रोंस उसमें प्रेजेंट होंगे, वो हम एजी मुतल क्वांटम नंबर की help से बता सकते हैं, तो यह जो आपको पहला और्बिटल दिखाएगा है, यह S और्बिटल है, और तीन P और्बिटल होते हैं, उनका नाम आपने देखा, PX, PY and PZ और्बिटल और फाइब टी और्बिटल होते हैं, अगर जो सब शेल हैं, उसमें एक अर्बिटल होता है, और जो P सब शेल हैं, उसमें तीन P और्बिटल होते हैं, तो पहले हमें जब के टेगराईजेशन हमें पता चल गया हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं कि P-orbital और D-orbital में हमने directions को use किया, हमने X, Y, Z coordinates को add किया है, नाम में उनके, जब कि S-orbital में हमने ऐसा नहीं किया है, मतलब है कि जो S-orbital हैं, वो non-directional होते हैं, जब कि जो P-or D-orbital होते हैं, दिशा दिखाते हैं, जो D-orbital और P-orbital हैं, यह दिशा दिखाते हैं, जब कि S-orbital जो है, वो non-directional है, यहां पर हम discuss करेंगे S-orbital का shape, और अगर आप S-orbital को देखेंगे, तो यहां पर मैंने plus लिखा हुआ है sign, और यहां पर negative sign लिखा है, तो यहां पर जो S-orbital है, वो spherical shape का होता है, और अगर हम इसमें electron की पाए जाने की संभावना देखेंगे, तो वो nucleus के चारों और देखेंगे, यहां पर जो S-orbital है, वहां पर चारों और spherically, symmetrically संभावना होगी, electrons के पाए जाने की, और यह जो sign है, यह plus minus sign, it is actually the wave sign for this orbital, और अगर हम देखें, तो यह S-orbital पर या तो केवल positive sign होता है, या केवल negative sign होता है, या तो हम इसे dark रंग से दिखाते हैं, या हम इसे light रंग से दिखाते हैं, तो S-orbital को हम एक ही रंग से दिखाते हैं, एक ही wave function क्योंकि उसका sign होता है, इसलिए S-orbital spherically symmetrical है, और यह जो है वो एक ही orbital इसमें होता है, अगर आप P-orbital को देखेंगे, तो P-sub-shell में 3 P-orbital हैं, देखिए, यह जो orbital आपको दिख रहा है, देखिए, X-direction है, यह Y-direction है, और यह Z-direction है, तो यह जो P-orbital है, यह double, यह dumbbell shaped है, dumbbell shaped, और यहाँ पर आप देख रहे हैं, कि यह lobe, एक lobe है और दो lobe है, इसके दो lobes हैं, dumbbell shape में, और यह X-direction में, यह lobes present हैं, तो यह जो orbital है, यह है, this is P-X, तो यह कौन सा orbital है, यह P-X-orbital है, क्योंकि यहाँ पर जो lobes हैं, orbital की यह X-direction में है, यहाँ पर आप, दूसरा orbital अगर आप देखेंगे, तो यह Y-direction है, और जो इसके lobes हैं, वो Y-direction से होते वे जा रहे हैं, along the Y-axis हैं, so this orbital is P-Y-orbital, यह कौन सा orbital है, P-Y-orbital है, और अगर इस orbital को आप देखेंगे, तो यहाँ पर देखेंगे, lobes जो हैं, वो Z-direction में हैं, तो इस orbital को हम क्या कहेंगे, this is P-Z-orbital, तो यह orbital P-Z है, तो इस तरीके से आप देखेंगे, P-Sub-Shell में तीन और बिटल होते हैं, P-X, P-Y, and P-Z, और इनके जो lobes हैं, वो आप देख रहे हैं, along the axis, एक्सेस से होते वे जा रहे हैं, और यह direction बता रहे हैं, X-direction, Y-direction में P-Y-orbital, और Z-direction में P-Z-orbital, और इनको combined form में देखें, तो किछ इस तरीके से हम इनको देख सकते हैं, एक जो orbital है, वो Y-direction से होता हुआ जा रहा है, एक X-direction से और एक Z-direction से, तीनों के तीनों orbitals, they are perpendicular to each other, अगर हम P-Orbitals में Electrons की पाए जाने की संभावना को अगर देखें, तो देखिए, P-Orbitals इसमें dumbbell shape है, एक लोब, दूसरा लोब यह है, और यहाँ पर आप देखें कि इस जगह पर Electrons की पाए जाने की संभावना maximum होगी, जबकि यह जो portion है, यह जो plane है, यहाँ पर Electron की पाए जाने की संभावना, the probability of finding electron is zero, तो यह nodal plane है, यह nodal plane है, इस जगह पर Electrons की पाए जाने की संभावना क्या होगी, zero होगी, जबकि maximum जो probability of finding of electrons वो यहाँ पर होगी, यह जो P orbital है, यह P orbital का एक जो P-Z orbital है, उसका 3D view आपको दिखा रही हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे यह आप देख सकते हैं इस orbital को, कि किस तरीके से हम इसको, यह Z direction में इसके लोब है, ऐसे यह X direction है, और यह Y direction, यह जो direction आपको आगे पीछे दिखाई दे रही है, यह Y direction है, और यह X direction है, और जहाँ पर जिस direction में लोब है, वो direction कैसी है, वो direction है, Z direction, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह लोब का कलर अलग अलग दिखाए गया, देखिए एक डाक ब्राउन है और एक यलो है, मतलब है कि यह लोब अगर हम देखेंगे, तो एक लोब वेव का positive sign है, और दूसरा लोब उसका negative sign है, तो यह हम, मैं आपको दिखा रहे हूँ फिर से draw करके कि, यह तो आपको मैंने three dimensional इसका photo दिखाए कि किस तरीके से दिखता है, अगर इस direction में लोब है, तो पी जेड है, अगर यह इस direction में लोब होता, तो यह पी वाई होता, और यह देखेंगे आगे पीछे जो है, यह x direction है, तो यहाँ पर जो अगर लोब होंगे, तो वो p x orbital, Now I will show you the drawing of these p orbitals, अब मैं आपको बताऊंगे किस तरीके से p orbitals को draw कर सकते हैं, तो यह आप देखेंगे कि यह अगर यह जो direction है, अगर यह जो direction है, तो यह orbital क्या है, p z, अगर इदहर यह जो direction है, if it is x, then this orbital is p x, and if this direction is y, then this orbital is p y, तो तीन orbitals हैं, और इन orbitals में कैसे हम wave signs को दिखाते हैं, wave sign कैसे हम इसमें दिखाएंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक lobe कैसा होगा positive sign, और दूसरा lobe क्या होगा, negative sign, एक lobe होगा positive, दूसरा होगा negative, और एक lobe होगा positive, एक होगा negative, So this is dumbbell shaped P-orbital और यहाँ पर आप देखेंगे इसलिए मैने आप से कहा था कि एक लोब को हम कैसे दिखाते हैं डाक कलर से दिखाते हैं एको हलके से इसका रेप्रेजेंटेशन हम इस तरीके से भी कर सकते हैं अगर मैं लोब को ऐसे दिखा हूँ और यहां पर मैं इसके एक लोब को मैं completely fill कर दो, okay So this is also a way to represent a P orbital कि एक लोब इसका dark कर दें और दूसरा लोब इसका halka कर दें तो यानि एक part positive है और दूसरा part क्या है, negative है तो इसको हम और भी किस तरीके से show कर सकते हैं अगर मैं एक wave draw करूँ देखिए, यह wave है और अगर मैं इसी, देखिए, यह wave का positive part है, यह wave का negative part है और इसको अगर मैं orbital दिखा हूँ तो देखिए, यह P orbital बन गया So यह एक P orbital है, कहने का मतलब है कि जो wave representation है P orbital का एक part इसका positive है और दूसरा part क्या है, negative है So this is the representation of P orbitals और आपको दिखान रखना है, plus minus sign is important when you learn or study the molecular orbital theory तो वहाँ पर बहुत important है, अगर आपको यह plus और minus sign के बारे में नहीं आएगा तो आप MOT में आपको थोड़ी दिखत होगी तो आपको दिखान रखना है कि P orbitals में plus और minus sign होते हैं यह wave representation है P orbital का अब आप देखेंगे D orbitals अब D orbitals जो हैं 5 होते हैं, यह D sub shell में 5 orbitals होते हैं Dxy, Dyz and Dxz and 2R, Dx square, Y square and Dz square अब आप यहाँ पर देखें, difference देखें यह जो Dxy है, देखें, यह जो lobe है, यह double dumbbell chip जो आपको यहाँ पर 2P orbital को अगर हम एक दुसरे से cross करें तो D orbital बन जाएगा, ओके, तो देखें, यहाँ पर lobe आप देखेंगे, यह X direction है यह Y direction, इसके बीच से यह lobe होते वे जा रहे हैं तो यह Dxy है, यहाँ पर आप देखें, जो lobes हैं, वो D, Y और Z के बीच में हैं तो इसको हम कहेंगे D, Y, Z orbital और जहाँ पर lobes X और Z के बीच में होगे तो उस orbital को हम कहेंगे D, X, Z orbital और आप D, X square, Y, square में डिफरेंस देख सकते हैं यहाँ पर देखें, X direction और Y direction तो यहाँ पर जो lobes हैं orbital के, वो X, X से होते वे जा रहे हैं तो S orbital क्या है, D, X square, Y square orbital और D, Z square orbital वो है जहाँ पर orbital जो है, वो जो lobes है, वो Z direction में है और diffuse type इसका orbital होता है, देखें, D orbital का मतलब diffused P का मतलब principal and S का मतलब spherical तो उनका जो नाम जो निकला है, वो उनके shape के according निकला है क्योंकि S orbital, spherical होता है shape में P orbital principle उसको हम कहते हैं और D orbital को diffuse type कहते हैं बड़े-बड़े lobes इसके होते हैं, तो इसका shape कैसा होता है diffused type होता है, D orbital's का shape अब मैं आपको इसको, पहले इसका 3D आपको picture शो करूँगी इस orbital को अगर आप देखेंगे, तो इस orbital के आप 3D V को देखेंगे तो आप यह देखेंगे कि देखेंगे य डिरेक्शन है और यह Z डिरेक्शन है lobes जो है in between Z and Y axis तो इस orbital को हम क्या कहेंगे इस orbital इस यह कैसा orbital है, यह है DYZ orbital क्योंकि यहाँ पर lobes जो है और X और Y के बीच में है तो यह orbital क्या है डि-łości arrow आप देख सकते हैं देखें यह आप देखिए यह जो डिरेक्शन है Y और एक्स इनके बीच में lobes है तो यह कैसा orbital है D आप दुसरा e portal देखे यह dataillar कोे अगर आप देखेंगे तो यह जो love है वह Z डिरेक्शन पहें देखिए तो यह अगर आप देखेंगे यह दोनों का शेड एक सा है और बीच में डार्क शेड है ऐसी आप देखेंगे इसका यह जो पार्ट है यह डार्क ब्लू है और यह जो दो लोप्स है यह लाइट ब्लू है तो इस पर भी मैं आपको वेव का प्रेजेंटेशन यह ध्यान रखना है यहाँ पर जो अपोजिट लोप से हैं वो एक कलर के हैं और जो दूसरे अपोजिट लोप से हैं वो दूसरे कलर के हैं तो इसका वेव रेप्रेजेंटेशन हम आभी देखेंगे अभी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आप डी जड स्कॉयर में देखे की अगे नव में बशाइब दी ऑर्बिटल करने जा रही हूं आप देखिए यह डारेक्शन मन लीजिए यह एक्स है और यह डारेक्शन वाई है तो अगर इनके बीच में मैं लोब करूँ तो यह और्भिटल क्या है टी एक्स वाई उके अब दूसरा अगर हम देखें मैं इ और अकर मैं एक और ड्रॉव करूँ और यहां पर यह वाई डिरेक्शन है मानलीजे यह जेट डिरेक्शन है तो इनके बीच में जो लोब्स होंगे उसकी वज़ा से इस और्बिटल का नाम क्या होगा डी वाई जेट और डी जेट वाई ओके अब हम इसको कंपेर करेंगे और यहां पर आर्बिटल हमने ट्रॉख किया था अगर तो देखिए यहां पर यह जो और नाम क्या है डी जेट श्कॉयर लेकिन इसको इस तरीके से टी आरिटल हो गए अब मैं इसम में वेव शाइन लगाँघए अभी मैंने आपको यह बताया है कि यह जो दो और्बिटल है dx², y² and dz² यहाँ पर lobes along the axis है और यह जो तीन और्बिटल है यहाँ पर lobes in between the axis होती है अब आप देखेंगे वेव साइन तो अगर मैं वेव साइन एट करूँ यह देखें जो अपोजिट साइट के lobes है इनमें मैंने प्लस साइन लगाया और जो अपोजिट साइट के lobes है उनमें नेगेटिव साइन लगाया ऐसे ही देखें जो अपोजिट साइट के उनमें प्लस साइन और जो अपोजिट साइट के नेगेटिव साइन तो इस तरीके से इनका wave जो representation है वो इस तरीके से होता है कि इनके opposite lobe जो है वो एक से sign के होते हैं इसी तरीके से हम यहाँ पर show करेंगे यह दोनों अगर positive हैं तो यह दोनों lobe negative होंगे हम किसी भी lobe को positive दिखा सकते हैं यहां पर आप देखेंगे यह दोनों लोब positive है यह जो side में है यह क्या है negative है तो इस तरीके से आप देखेंगे जो d orbital हैं वहां पर जो opposite lobes हैं वो एक sign के हैं और opposite lobes एक sign के हैं तो p orbital से इस तरीके से different हैं कि यहां पर double dumbbell shape है और आप wave sign इनका देख रहे हैं इसके इलावा हम इसको ऐसे भी represent कर सकते हैं कि हम अगर हम इसको x, y को represent कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे दो lobes को dark दिखा दें और do lobes को 2019 देखा तो इसका मतलब है यह wave के यह एक part है और wave का यह दूसरा part है तो हम इस तरीके से भी इसको represent कर सकते हैं तो d orbitals मैं आपने इस तरीके स पांच orbitals का टाइप देखा अब मैं इसमें आपको बताने वाली हूँ एक नया term g-rate and un-g-rate देखें g-rate g-rate का मतलब है g से इसे हम रिप्रेजेंट करते हैं और g-rate orbitals are actually they are symmetric and during inversion through the center the sign of the lobes remain unchanged जो g-rate orbitals होते हैं उनके case में क्या होता है कि अगर उन orbitals को invert किया जाए तो उनके जो lobes के जो sign थे positive negative वो change नहीं होते हैं वो ऐसे ही रहते हैं उनको हम g-rate orbitals कहते हैं un-g-rate orbitals के नहीं कहते हैं अगर हम उन्हें invert करें तो lobes के जो sign है वो invert हो जाते हैं so that the sign of the lobes of the orbitals reverse by the inversion operation तो इसमें मैं अगर आपको s-orbital दिखा हूँ तो आप देखें ये s-orbital है तो s-orbital ये था अब मैं इस s-orbital को इस axis में ऐसे rotate करूँ तो ये plus sign रहेगा अगर मैं इस axis के 4 और इसको rotate करूँ तो भी ये कैसा रहेगा plus यहां पर आप देख रहे हैं जो sign है वो plus रहेगा so these orbitals are g-red orbitals और इनको हम g से represent करते हैं तो ये जो orbitals होते हैं s उनको हम g से represent करते हैं s-orbital को generally हम a1g कहते हैं यानि g हम इसके sub-script में लगा देंगे small a का मतलब है एक orbital होता है one orbital, singly degenerate उसमें बहुत गहराई में हमें नहीं जाना है हमें सिर्फ ये बताना है कि g-red हम किसे कहते हैं next हम देखेंगे अगर हम g-red के terms में p-orbital को देखें तो देखिए p-orbital है तो p-orbital का एक लोग हमने positive मान ली है दूसरा लोग negative है अगर मैं इसको ऐसे revert करूँ मतलब इसको मैं यहां से ऐसे घुमा दो तो यह red वाला जो part है वो यहां जाएगा और जो blue वाला part है वो यहां जाएगा अब मैं इसको दूसरे axis से rotate करूँ यानि यहां से rotate करूँ तो यहां पर मैंने ऐसे rotate किया है ऐसे और यहां पर जो हमने rotation किया है वो ऐसे किया है तो पहले rotation में आपने देखा कि यह lobes change हो गए यह lobe यहां चला गया और दूसरे rotation में lobe वही रहा तो अगर हम overall देखेंगे इसको हम कहते हैं inversion तो इन्वर्जन में overall अगर आप देखेंगे तो यहां पर plus sign यहां था अगर तो यहां पर plus sign क्या होँ है इन्वर्ट हो गया तो यह inversion जो है इस इस दे इन्वर्जन और इस inversion को कहते हैं wave sign देखें पलट गए तो इसको हम कहेंगे यह जो orbitals हैं these orbitals are ungerate तो जो p orbitals होते हैं वो ungerate होते हैं उसे हम u से दिखाते हैं small u से क्योंकि जो p orbitals होते हैं वो तीन होते हैं तो उसे हम capital T से दिखाते हैं triple E degenerate और इसमें हम g का use करते हैं इसके sub, sorry, u का use करते हैं इसके sub script में क्योंकि orbitals कैसे होते हैं अंजीरोट होते हैं, जनरली इनको हों, अंजीरेट और्बिटल्स कहते हैं, अब हम बात करेंगे d-orbिटल्स की, देखिए ये d-orbिटल है, अगर मैं इसको इस एक्सेस के अलोंग इसको घुमा दूँ, तो मुझे सेम साइन मिलेंगे, ठीक है, अगर ये d-z-square और्बिटल है, अगर मैं इसको इस एक्सेस के अलोंग रोटेट करूँ, तो मुझे सिमिलर वेव फंक्शन मिलेंगे, देखिए ये वेव फंक्शन वहीं पर है, इनका साइन अगर नेगेटिव है, तो नेगेटिव रहेंगे, अगर ये जैसे था वैसा ही आपको दिख रहा है, तो ये जो स्प्लीटिंग होती है, तो वो एजी एंड टी विग सेट में डिवाइट होती है, हम वहाँ पर जी का यूज करते हैं, जी का मतलब जी रेट और उसमें इन्वर्जन सेंटर है, अगर हम उसको इनवर्ट करेंगे, तो हमें वेव साइन सेम मिलेंगे, तो हम इने क्या कहते ह and D for triply degenerate इसी को हम ऐसे भी पढ़ सकते हैं देखिए इस एक एकसेस अगर मैं देखूं तो यहाँ पर देखिए अगर इस एकसेस के along इसको rotate किया जाए तो यह आप देखेंगे यह लोब यहाँ चला जाएगा और यह लोब यहाँ आ जाएगा तो आपको इसका inverted मिलेगा और यह आप देख सकते हैं कि यह लोब देखिए यहाँ आ गया यह लोब जबकि यहाँ पर negative था यहाँ पर यह लोब positive हो अब इसके बाद हम इसको दूसरे एकसेस से अगर rotate करें ऐसे तो आप देखिए यह लोब यहाँ चला जाएगा और यह लोब यहाँ आ जाएगा तो आप देखिए यहाँ पर यह लोब आ गया फाइनल यह अगर हम फाइनल इसका orientation देखेंगे तो प्लस अपनी जगह पर रहा यह inversion कहलाता है तो no change in the science of these orbitals are g-rad type orbitals and in case of again d z square को अगर हम देखेंगे तो वो भी एक g-rad orbital है तो हम किसी भी d orbital को लें चाहे वो d x y हो चाहे वो d y z हो चाहे वो d z x हो या वो d x square y square हो या वो d z square हो all the orbitals are g-rad orbitals क्योंकि यहाँ पर inversion पर जो sign है orbital का wave sign वो change नहीं होता है तो इस तरीके से आपने देखा कि जो d orbitals होते हैं उनके shape कैसे होते हैं आपने देखा जो s orbital है s orbital के case में shape is spherical था वो g-rad orbitals थे वो spherically symmetrical थे non-directional थे अगर मैं p orbitals की बात करूँ तो p orbitals में electrons की पाये जानी की संभावना कौन से lobes में थी जो lobes थे उनके उनमें थी जो center part था वहाँ पर नहीं थी जबकि s orbital में जो electron की पाये जानी की संभावना थी वो nucleus के चारों ओर होती है तो ये g-rad orbitals होते हैं p orbital जो की dumbbell shape होते हैं उनमें electron की पाये जानी की संभावना यहाँ lobes में होती है center part जो है node है वहाँ पर electron की पाये जानी की संभावना 0 होती है और यह un-g-rad orbitals होते हैं क्योंकि inversion पर इनके जो sign है वो change हो जाते हैं और यह जो p orbitals होते हैं they are directional क्योंकि वो directions हो कर रहे हैं वो px है वो py and pz है और अगर हम d orbital को देखे तो वो 5 तरीके के होते हैं d orbitals g-rad orbitals होते हैं और यह दो set में अगर आप देख सकते हैं कि ऐसे 3 orbital जिनके lobes in between the axis होते हैं और ऐसे 2 orbital जिनके lobes along the axis होते हैं तो इनको हम g-rad orbitals कहते हैं इसलिए यह generally 2 set में divide होता है जब इसकी splitting होती है और आपको अब I think आपको आगिया है कि क्यों हम इसमें g का use करते हैं e g and t to g का यहाँ पर भी electron की पाए जाने की संभावना यहाँ lobes के किनारे होती है center में electron की पाए जाने की संभावना नहीं होगी यहाँ पर 2 node मिलेंगी एक node यहाँ पर है और दूसरी node यहाँ है तो nodal plane पर electrons की पाए जाने की संभावना क्या होगी 0 होगी So this is all about the shapes of S, P and D orbitals Thank you very much